नमस्कार दोस्तों, pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे इसके लिए काफ़ी सवाल आए थे। मैंने karvachauth के ऊपर पहले जो वीडियो डाले थे उसमें काफ़ी कमेंट्स मेरी माता बहनों के आए थे कि अगर करवा चौथ के दौरान हमें पीरियड्स या माहवारी हो जाती है तो हम कैसे करें, मासिक धर्म के दौरान हमें करवा चौथ का व्रत किस प्रकार से करना चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं, करवा चौथ 17 अक्टूबर 2019 को मनाया जाएगा। करवा चौथ का इस बार का जो उपवास रहेगा 13 घंटे 56 मिनट का रहेगा। करवा चौथ जो है अब की बार इसका चांद जो है आठ बजकर अठारह मिनट पर निकलेगा। पूरे 70 साल बाद रोहिणी नक्षत्र में जो है ये व्रत आ रहा है। काफ़ी शुभ योग बन रहे हैं। इस बार के योग जो है काफ़ी खास होने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर ये बताएंगे कि करवा चौथ के दौरान कई बार जो है माता बहनें पीरियड से हो जाती हैं, मासिक धर्म से हो जाती हैं। अगर आपके पीरियड्स का जो समय है वो 5 दिन हो चुका है तो आप जो है पूजा पाठ भी कर सकती हैं और व्रत भी रख सकती हैं। अगर मासिक धर्म उसी दिन आ जाता है, जैसे 1-2 दिन होते हैं, तो शास्त्रों के अनुसार अगर देखा जाए तो करवा चौथ के लिए कहीं भी ऐसा नियम नहीं बनाया गया है कि हम मासिक धर्म के दौरान जो है व्रत नहीं रख सकते। आप व्रत ज़रूर रखें, जैसे नियम से व्रत रखती हैं, हर साल जैसे रखती हैं वैसे ही रखिए। आप तैयार भी होइए जैसे आप हमेशा होती हैं, परंतु शास्त्रों में जो नियम बताया गया है वो बताया गया है कि मंत्रों का जो उच्चारण होता है वो नहीं करना है, साथ ही साथ मंदिर में प्रवेश या मूर्ति स्पर्श नहीं करना है। तो इन नियमों का ध्यान रखें। आप क्या कर सकती हैं जब आप मासिक धर्म में हो और करवा चौथ का व्रत रख रही, जैसे आपने सुबह से शाम तक का रखा, कथा जहाँ भी सुनने जाएं तो थोड़ी दूरी बना लें ताकि जो दूसरी माताएं बहनें बैठी हैं उनसे आप थोड़ी दूर रहें, थोड़े से दूर होकर कथा सुन सकती हैं आप, परंतु आप जो है उस समय पर पूजा ना करें। शाम की पूजा जो है, पति की पूजा जो होती है, चंद्र दर्शन जो होते हैं, वो जो आप नियम से जैसे करती हैं आप सब कुछ वैसे ही करेंगी। उसमें कोई भी नियम जो है शास्त्रों में बताया नहीं गया है। मासिक धर्म जो है एक नेचुरल प्रक्रिया है, ये जो है प्राकृतिक ही then है या इस कह सकते हैं। तो इसके लिए शास्त्रों में नियम कुछ भी नहीं बताए गए हैं। पुराने ज़माने में जो नियम बनाए गए थे उनके अनुसार सिर्फ इतना नियम था कि मासिक धर्म या करवा चौथ का जो व्रत होता है आप वो कर सकते हैं, पूर्ण श्रद्धा भक्ति से कर सकते हैं। कोई भी व्रत होता है, जैसे नवरात्र भी होते हैं या कोई भी आपका साल भर का जो व्रत होता है जो आप सदैव ही रखते हैं, जो हर साल का आपका नियम होता है, आप कर सकते हैं। उस समय पर आपने वही भोजन ग्रहण करना होता है, वैसे ही आपने जो है जूस लेना होता है या फलों का सेवन करना होता है, परंतु उस दिन आपको जैसे आपका नियम है कि आप अन्न ग्रहण नहीं करेंगी, भोजन नहीं करेंगी, सेम वैसा ही नियम रखें। परंतु जैसे मैंने कहा कि करवा चौथ या किसी भी व्रत के दौरान आप मूर्ति स्पर्श नहीं करेंगी, मंत्रों का उच्चारण जो है नहीं करेंगी और मंदिर में प्रवेश नहीं करेंगी। और इसके अलावा कई बहनों ने पूछा था कि हमें इतने दिन हो जाएंगे या हमारे इतने दिन चल रहे हैं। अगर आपको डेट एग्जैक्ट पता है तो आपको पता होगा कि किस दिन आपकी जो पीरियड्स हैं आने वाले हैं, तो उस समय पर आप जो है टैबलेट्स ले सकती हैं। अगर नहीं ले सकती हैं तो आप सिर्फ इतना करें कि अगर 5 दिन हो चुके हैं तो सिर धोकर सुखाकर और उसके बाद में जो पूजा का नियम है उसे पूर्ण करें। अगर आपको 1 या 2 दिन हुए हैं तो आप जैसा जो मैंने नियम बताया है वो बताइए, यानी 5 से 7 दिन के ऊपर के जितने भी अ, समय है उस समय पर आप जो है पूजा पाठ जो नॉर्मल तरीके से करती हैं, नियम जैसे आप फॉलो करती हैं वैसे ही करेंगी। परंतु 5 दिन के अंदर अगर आपके दिन हुए हैं तो करवा चौथ का व्रत जो होगा आप जो मैंने नियम बताया है वैसे ही करें। आप व्रत रख लीजिए, परंतु पूजा पाठ के समय पर जो है थोड़ी सी दूरी बनाकर आप कथा सुन लें। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ मेरी बहनों को जो उन्होंने सवाल पूछे थे उनके सटीक जवाब मिल गए होंगे। आशा है ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।